तो आज हम लोग निकल चुके हैं मावेशन देवी की यात्रा पे अभी मैं खड़ी हूं मावेशन देवी के ट्रिकुर्ट परवत के सामने और यहां से हम लोग उपनी यात्रा शुरू करने वाले हैं रात के वज़ रहे हैं तो यहां परवेश दोवार यहीं से हैं मावेशन देवी की यात्रा शुरू होती है और यहां वहां परवत जहां पर आपको लाइट्निंग राड़ें महाव सारी यात्रा की रास्ते हैं तो चलते हैं आपार किने करने के लिए यहां पर आपको इक 1080 कर्णे बand duduk ि पीफ। की पराले एंड पर आप को में मार्ट्री मार्किट कट्रा में मिल जाएगा और आपने यातर के लिए आप ददी लेसके सब आप 20 और ऑफकी पड़ेगी और जब ऑपिस आए को दिले सकते हुए सबसे पहले ही दर्शर होता है बार। दो यहां पर शाथ ब्ला में प्यास लगिन से ऐसने गाहना दो तो यह आज ति आज तक यहां पर बह रही है तो यहां पर यात्रा करते हो तो सबसे पहले बारागांका की दर्शन होते हैं और अच्छे से शुदहों कि अपनी यातरा सट करो है खलो और हमने अपनी यातरा शूग करी है पैल यहां पर जू है आपनी यातरा घोरों से पाल्की से भी कर सकते हैं और छुट-चुटए बच्चों के लिए हम में ताकि आपक खाने पीने की जगा और फूट स्टॉल्स मेडिकल केर बगरा सब यहां अवेलेबल रहता थोड़ी ही चड़ाई करने के बाद में यहां पर दर्शन होते हैं चरण पादुका के तो मा वैश्णोदेवी ने यहां पर रुक के यह अंदाजा लगाया था कि भैरो बाबा उनसे कितना दूर है तो उनके चरणों के निशान यहीं रहे गए थे और आज उस जगा पर मंदिर मना दिया गया है मंदिर श्री चरण पादुका तो हम लोग भी अब यहां पर मंदिर में डर्शन करते हैं फिर उसके बाद में अपनी आगए यातरा की तरफ बढ़ते हैं जै मत अब हम क्रोस कर रहे हैं अर्थकुआरी में मा नो महीने तक गुफा के अंदर तपस्या की थी तो इसलिए इसका नाम गर्बजुन गुफा भी है और हम लोग आगे की यातरा कर रहे हैं घोडों से क्योंकि हम लोग उन्हें इतनी सीडिया चली थी तो हम बहुत जाला ठग गए इसलिए हमने डिसाइड कर रहे कि हम आगे घोडों से चड़ेंगे तो अब थोड़े देर हमारे यासे एक देड़ गंटे का रास्ता बचा होगा भाया ने बोले कि एक धेड़ गंटे तक अल्मस्ट वो हमें भवन तक पहुंचा देंगे फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं मा वैशन देवी के भवन पे और मैं भवन के सामने ही खड़ी हूं मेरे पीछे आप जो लाइटिंग देख रहे हैं वो सब भवन ही है और यहां से अब हम लोग जाएंगे दर्शन करने के लिए प्रशाद वगारा हम लोग जो है प्रशाद हो गया है तो हमने स्काइवोक्स जा करें दर्शन करें तो अर्मोस्त अब लोग अनली डॉर्मेटरी जिसमें लोग ने अपनी रात मिकाली और थम्धूड़ा वह तर्श्राइस करा अर्व जो शुबा के नौ और यह हमारे डॉर्मेटरी से मा के भवन का नजार प्रशाद के लिए और यहां पर आपको भेड चौप मिलेगे जो श्राइं बॉर्ट की तरफ से ही है तो यहां पर आपको प्रशाद कराईएं हैं 50 रुपीज और 100 रुपीज पड़ेगा 50 रुपीज वाला प्रशाद जो है उसमें नारियल नहीं होता है तो अब हम लेते हैं प्रशाद और चलते हैं मां के दर्शन करने के लिए करने का रास्ता अब हम लोग जाते लोकर में पर्स वगए रखतर के दर्शन करने के लिए रोपे की लाइन में और हमारे दर्शन बहुत अच्छो है जैसे आप अंदर जाते हैं आपको मां वैशन देवी पींडियों के रूप में दिखाई देती है जो है एक मां काली एक मां लक्षमी और एक मां सरस्वती तो दर्शन मारे बहुत अच्छो है अब चलते हैं बहुत बहुत दर्शन करने के लिए तो यह सारा यहां का टिकट कांटर जहां पर पर पॉसर 100 रुपिस का चार्ज है उस्ति रुपिस जाने के लिए आने की अजय को अजय है आरो फिसे एक जिट करते हैं यहां पर चलते हैं पर शार्ट पाइज पराइब नेक्राइब के लिए और शाइन बोर्ड का भी पुसराद की शौपित्स अबहां सवी देशन बैने के बाव्य को चलते हैं बाव के दाशन मानिक्तम बोल भैरो बाबा की तो भैरो बाबा के दर्शन करके हमारी यात्रा हो गए है खतम और अब हम जा रहे हैं कट्रा बापिस लोग को यह याइन कर लिया है होब आपको मेरा आज को पस्क्राइब कर देना और कोमेंट बॉक्स में जैम आदरी जरूर लिगने कर दो कर दो कर दो बाद है जोग पार कर दोग कर दो है रहा है कर दो दो बाद है